नमस्कार, चुनावी नगरी में आपका स्वागत है और मैं हूं प्रियंका माथुर। पिछली कड़ी में उस सीट की बात की थी जहां पर प्रियंका गांधी का आना लगातार रहता है, यानी सवाई माधोपुर सीट के बारे में। अब बात करेंगे उस सीट की जिसकी वजह से सीएम ashokgehlot सीएम बने थे। ये हम नहीं कहते बल्कि खुद सीएम ashokgehlot कह चुके हैं, और वो भी भरी जनसभा में, क्योंकि इस सीट से चुने हुए प्रत्याशी ने congress को अपना समर्थन दिया था। हम बात कर रहे हैं kushalgarh की। ये ऐसी सीट है जहां की जनता का साथ निर्दलीय और बागियों के साथ ही रहा है। ये vidhansabha है बांसवाड़ा जिले की kushalgarh, जो rajasthan की सबसे सुदूर पंचायत है, क्योंकि ये गुजरात बॉर्डर के पास है। ये सीट आदिवासी बाहुल्य सीट है। यहाँ के वोटर की बात करें तो वर्ष 2018 vidhansabha chunav के अनुसार यहाँ पर एक लाख सत्तासी हजार आठ सौ उनचालीस वोटर्स हैं, जो इस साल बढ़ जाएंगे। यहाँ से congress ने ramilakhadiya को चुनाव मैदान में उतारा है और bjp ने bheemabhaidamor पर दाव खेला है। सबसे पहले बात करें congress की प्रत्याशी तो ramilakhadiya एक निर्दलीय विधायक थी, जिन्होंने जीत के बाद congress को समर्थन देकर सरकार बनने में मदद की थी। मुख्यमंत्री ashokgehlot की यहाँ जनसभा हुई थी। उन्होंने खुद कहा था कि ramilakhadiya जो भी मांगेगी उनको मैं मना नहीं कर सकता। प्रदेश के मुखिया का इतना बड़ा सहयोग वो जनता को साफ दिखता है। अब बात करें bjp से किस्मत आजमाने उतरे bheemabhaidamor के बारे में तो पूर्व में जनता दल एकीकृत में रहे हैं। डामोर 2013 के vidhansabha chunav से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी में सम्मिलित हुए थे। इसके बाद पार्टी के प्रत्याशी के रूप में विधायक निर्वाचित हुए। vasundhararaje सरकार में संसदीय सचिव का दर्जा भी मिला। 2018 में उन्हें पुनः टिकट मिला, किंतु निर्दलीय ramilakhadiya से हार गए। अब की बार डामोर तीसरी बार चुनाव लड़ने वाले हैं। पिछली बार निर्दलीय खड़ी हुई ramilakhadiya से चुनाव हारने के बाद वापस bheemabhaidamor ने आमने सामने टक्कर के लिए अपने आप को तैयार किया है। लेकिन इस बार congress का साथ कितना रमीला का साथ देने वाला है या modi की लहर भीमाबाई को आगे बढ़ा देगी, ये वक्त बताएगा। आज के लिए इतना ही। अगली मुलाकात वापस से एक और vidhansabha सीट के चुनावी समीकरण के साथ। नमस्कार।